Hello everyone and welcome to GS fighters. दोस्तों आज है second of December. Second of December के लिए जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय तथ्यों से संबंधित, उन सभी current affairs के प्रश्नों को साथ में उनका जो स्टैटिक पोर्शन रहता है उसको भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, उसे ज्वाइन कीजिए। वहां से प्रत्येक दिन की current affairs की जो पीडीएफ है इजीली डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है आप लाइक कर सकते हो। चलिए पहला प्रश्न देखिए, हाल ही में विश्व एड्स दिवस किस तिथि को सेलिब्रेट किया गया? और इस दिवस को हम सेलिब्रेट करते हैं 1 दिसंबर को। वर्ष 1988 से ये दिवस सेलिब्रेट किया जा रहा है, जो एड्स के बारे में, एड्स जो रोग है उसके बारे में अवेयरनेस स्प्रेड करने के लिए, मरे हुए लोगों को याद करने के लिए, जो लोग इस रोग की वजह से दुनिया छोड़ चुके हैं उनको याद करने के लिए। 2023 की थीम रही है समुदायों के, समुदायों को नेतृत्व करने दें। ओके, ध्यान रखना, समुदायों को नेतृत्व करने दें। 1988 से सेलिब्रेट किया जा रहा है। और ये जो रोग है एड्स, इसकी एक फुल फॉर्म भी होती है जिसका मतलब होता है एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशिएंसी सिंड्रोम। ओके, और ये एच आई वी वायरस के द्वारा होता है, ध्यान रखेंगे। इसकी भी एक फुल फॉर्म होती है ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस। ओके, इसके द्वारा ये होता है। चलिए अगला प्रश्न है, 13वीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का खिताब निम्न में से किस राज्य ने अपने नाम किया है? अभी हाल फिलहाल में हुए हैं 13वें पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप चेन्नई में। चेन्नई में एक स्टेडियम है मेयर राधाकृष्णन हॉकी स्टेडियम, वहां पर इसका आयोजन हुआ है और फाइनल में हरियाणा को पराजित करके पंजाब इसका विजेता बन चुका है। यानी पंजाब ने हरियाणा को पराजित किया, यानी उपविजेता हरियाणा और विजेता पंजाब रहा। ठीक है, वर्ष 1928 से ये खेल आयोजित किए जा रहे हैं और इंडियन हॉकी फेडरेशन के द्वारा ये आयोजित किए जाते हैं। नेशनल लेवल का ये कंपटीशन होता है। ठीक है, चलिए हाल ही में 1 दिसंबर को नागालैंड दिवस मनाया गया। किस वर्ष नागालैंड अस्तित्व में आया था? आपको बताना है नागालैंड का फॉर्मेशन किस जो है ईयर में हुआ था। आपके ऑप्शंस 1958, 1960, 1963 और 1984। और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है। 1963 में नागालैंड का फॉर्मेशन हुआ और नागालैंड बना देश का 16वां राज्य है। ओके, देश का 16वां राज्य बना। हमारे जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं उनमें से एक बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसकी सीमा जो लगती है अरुणाचल प्रदेश, असम और मणिपुर से लगती है। ठीक है, नागालैंड की कैपिटल कोहिमा है, यहाँ के सीएम है नेफ्यू रियो और यहाँ के गवर्नर ला गणेशन है। ठीक है जी।
चलिए अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य में 10 दिवसीय हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन किया गया है? यानी अभी शुरू हुआ है 10 दिवसीय हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन। फिर से हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन है, नागालैंड। नागालैंड का जो फेमस फेस्टिवल है, एक्चुअली ये नागालैंड का ही फेमस नहीं है, दुनिया में भी फेमस है, क्योंकि इस फेस्टिवल में Germany, America, Colombia, South Korea के कलाकार जो हैं वो पार्टिसिपेट करने के लिए आते हैं, ठीक है। और नागालैंड के बारे में अभी हमने बताया आपको, कोहिमा यहाँ की कैपिटल है, ला गणेशन जो है यहाँ के गवर्नर हैं और नेफ्यू रियो सीएम है यहाँ के। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और, नागालैंड जो है देश का पहला मधुमक्खी पर्यटन शुरू करने जा रहा है। नागालैंड का जो राज्य पशु है वो मिथुन है, ओके। चलिए, वैश्विक आयुर्वेदिक महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है आपको बताना है। वैश्विक आयुर्वेदिक महोत्सव का आयोजन हुआ है तिरुवनंतपुरम में, द कैपिटल ऑफ केरला, ठीक है। केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम, वहां पर इसका आयोजन हुआ है। और थीम भी रखी थी इस बार, जैसे स्वास्थ्य में, स्वास्थ्य सेवा में उभरती चुनौतियों और एक पुनरुत्थान आयुर्वेद, स्वास्थ्य सेवा में उभरती चुनौतियां और एक पुनरुत्थान आयुर्वेद, ठीक है। और इस महोत्सव में जो है इंटरनेशनल डॉक्टर्स भी शामिल रहेंगे, शोधकर्ता भी, नीति निर्माता भी, बिजनेसमैन भी, और स्वास्थ्य देखभाल में आयुर्वेदिक के प्रभावों का पता लगाने के लिए एक साथ इकट्ठा होंगे, उस पर चर्चा की जाएगी। केरल के सीएम हैं पिनराई विजयन और यहाँ के गवर्नर हैं मोहम्मद आरिफ खान। केंद्रीय आयुष मंत्री भी शामिल होंगे जिनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल, और मॉरिशस के जो प्रेसिडेंट हैं जिनका नाम है पृथ्वीराज सिंह रूपून, वो भी इसमें शामिल होंगे। कुल मिलाकर ऑलमोस्ट 70 देशों के प्रतिनिधि इसमें शामिल होने वाले हैं, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। वैश्विक आयुर्वेदिक महोत्सव 2023 का आयोजन केरला की कैपिटल तिरुवनंतपुरम में। निम्न में से किस राज्य में अमा बैंक योजना लॉन्च की है? देखिए, अमा बैंक योजना जो है लॉन्च की है ओडिशा स्टेट ने, ठीक है, ओडिशा स्टेट ने। इसमें क्या है कि वित्तीय समावेशन कार्यक्रम के तहत 4000 से भी ज़्यादा बैंक रहित ग्राम पंचायतों को कवर किया जाएगा। इसमें ओडिशा की जो गवर्नमेंट है उसने 6 सार्वजनिक बैंकों के साथ मिलकर जो बैंक रहित ग्राम पंचायत हैं उनको बैंकिंग सेवाएं प्रदान करने के लिए ये जो योजना है शुरू की है, अमा बैंक योजना ओडिशा सरकार ने लोगों को बैंक फैसिलिटी प्रोवाइड कराने के लिए, ठीक है। ओडिशा के सीएम हैं नवीन पटनायक और यहाँ के गवर्नर कौन हैं आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइए, ठीक है जी। चलिए अगला प्रश्न है, यूएनएफसीसीसी की 28वीं बैठक यानी कि कॉप 28 का आयोजन आपको बताना है किस जगह पर किया जा रहा है।
और ये किया जा रहा है यूएई की कैपिटल दुबई में, ठीक है। यूएनएफसीसी की एक फुल फॉर्म भी है, आपको याद होनी चाहिए। इसका मतलब होता है United Nation Frameworks Convention on Climate Change, ठीक है, United Nation Framework Convention on Climate Change. इसमें क्या है, इसका जो मुख्य एजेंडा है इस मीटिंग का, उसमें इन्होंने बताया है कि जीवाश्म ईंधन और कार्बन उत्सर्जन को कंट्रोल करना, वैश्विक तापमान को 1.5 तक डिग्री सेल्सियस तक ही बढ़ने देना है, बस इससे ज़्यादा नहीं बढ़ने देना। और जो वैश्विक लक्ष्य है 2050 तक नेट जीरो इमिशन का, कार्बन उत्सर्जन का, उसको कंट्रोल करना, यानी उसको प्राप्त करने में, अचीव करने में राह तलाशना। साथ में जो पेरिस क्लाइमेट समझौता हुआ था उसकी प्रगति की समीक्षा भी करना इसका मुख्य उद्देश्य है। और 30 नवंबर से 10 दिसंबर तक ये चलने वाली, सॉरी 12 दिसंबर तक चलने वाली ये मीटिंग है, यानी कॉप 28 30 नवंबर को स्टार्ट हुआ और 12 दिसंबर तक चलेगा। कॉप 28 में जलवायु परिवर्तन की जो बढ़ती चुनौतियाँ हैं उनका समाधान खोजने के लिए नेताओं, नीति निर्माताओं, वैज्ञानिकों और कार्यकर्ताओं की एक वार्षिक बैठक के रूप में कॉप 28 का आयोजन किया जा रहा है, ठीक है, ध्यान रखेंगे दुबई में। चलिए अगला प्रश्न है, भारत का वह पड़ोसी देश जिसने अपने देश में समलैंगिक विवाह को मंजूरी प्रदान कर दी है। और एक चीज मैं बताऊँ आपको, ये दक्षिण पूर्व एशिया का पहला ऐसा देश बना है जिसने समलैंगिक विवाह को मंजूरी प्रदान, कानूनी रूप से मंजूरी प्रदान की है। और ऐसा काम किया है हमारा पड़ोसी देश नेपाल ने, ठीक है। नेपाल के सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल फिलहाल में ये निर्णय दिया कि समलैंगिक विवाह कर सकते हैं लोग। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर पुष्प कमल दहल हैं और प्रेसिडेंट हैं रामचंद्र पौडेल। तो यहाँ की जो कैपिटल है काठमांडू मिल जाएगी आप, ठीक है। अगला प्रश्न है, चर्चा में रहा वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि एशियाई शेरों के लिए दूसरा घर बनेगा, किस राज्य में है? वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य, और ये मिलेगा आपको गुजरात में। देखिए गुजरात में गिर राष्ट्रीय वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि एशियाई शेरों के लिए फेमस है और वहीं पर बनेगा, यानी गुजरात में ही बनने वाला है वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य। ये भी एशियाई शेरों के लिए जो है जाना जाएगा, ठीक है। गुजरात की जो कैपिटल आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। यहाँ के सीएम हैं भूपेंद्र भाई पटेल और गवर्नर भी कमेंट सेक्शन में छाप दीजिए आप लोग। चलिए अगला प्रश्न, देखिए प्रश्न तो इतने ही हैं, बट यहाँ पर कुछ फैक्ट्स और कुछ रिवीजन के लिए जो है हमने कुछ फैक्ट्स रखे हैं आपके सामने। जैसे बंगाल की खाड़ी में सक्रिय माइकॉन चक्रवात, हालाँकि अब ये निष्क्रिय हो चुका है, माइकॉन चक्रवात को नाम दिया था म्यांमार के द्वारा। दिल्ली में आयोजित बयालीसवें भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला में ओडिशा स्टेट ने जीता है गोल्ड मेडल, साथ में आयुष मंत्रालय ने भी गोल्ड मेडल जीता है भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2023 में। और ध्यान रखना 2023 का जो मेला है ये दिल्ली में आयोजित हुआ था प्रगति मैदान में।
आयुष्मान भारत स्वास्थ्य कल्याण केंद्रों का नाम चेंज कर दिया गया, अब आयुष्मान आरोग्य मंदिर इनका नाम हो गया है। इंपॉर्टेंट चीज़ है। दिल्ली में आयोजित देश का पहला खेलो इंडिया पैरा गेम्स का जो शुभंकर है वो है उज्ज्वला। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। दिल्ली में आयोजित देश के पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स का शुभंकर उज्ज्वला। जुलाई सितंबर तिमाही में भारत की जीडीपी विकास दर रही है 7.6 परसेंट। आयरलैंड की एक लेखिका हैं पॉल लिंच, उनको मिला है बुकर पुरस्कार 2023। उनका एक उपन्यास है प्रॉफिट सॉन्ग के नाम से, उसके लिए मिला है इनको। मैक्स वर्स्टेपन ने जीता है अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स का जो अवार्ड है वो, और artificial intelligence power chat assistant है एक six E S K A I, इन्होंने पेश किया है इंडिगो द्वारा। ठीक है, इंडिगो द्वारा इसको पेश किया गया है, एक चैटबॉट है, इसको ध्यान रखेंगे। Film fair O T T awards 2023 में बेस्ट सीरीज का जो खिताब है वो जीता है स्कूप ने। स्कूप एक वेब सीरीज है, इसने जीता है। ठीक है, चलिए, तो यह था हमारा current affairs 2 दिसंबर का। आपको वीडियो कैसा लगा है, अच्छा लगा या खराब लगा, दोनों ही राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए। ठीक है, तो चलिए फिलहाल अपना और अपनों का भी ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।